Hello, good morning student. Linear equation 4.1 exercise. हमने पिछली वीडियो में 4.1 एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखा था। Now the today's question number second. Question number second है आपके पास गिवन है, express the following linear equations in the form, linear equation in the form a x plus b y plus c equals to zero. ये फॉर्म में क्या करना है, कन्वर्ट करना है। Indicate the values of A, B and C in each case. मतलब क्वेश्चन नंबर सेकंड में बहुत सारे केसेस गिवन है। सबसे पहले तो हर एक केस में हमें किस किस की वैल्यू फाइंड करनी है, ए, बी और सी की। और वो हम कैसे फाइंड करेंगे, जब हर एक इक्वेशन को या फिर जो हर एक स्टेटमेंट को हम किस में कन्वर्ट करेंगे, x plus b y plus c equals to zero में कन्वर्ट करेंगे, राइट। सब ये क्लियर हो गया। वहीं से हम वैल्यू फाइंड करेंगे a, b and c. Now the first case is two x plus three y equals to nine point three five bar. Only five के ऊपर क्या है, बार है। ये इक्वेशन गिवन है। अब इस इक्वेशन से हमें क्या फाइंड करना है, ए, बी और सी। ठीक है, तो सबसे पहले सॉल्यूशन करते वक्त आपको ध्यान देना है कि आपके पास जो भी इक्वेशन गिवन हो हम सबसे पहले उसी इक्वेशन को क्या करेंगे, लिख देंगे। तो देखिए मैंने यहाँ लिख दी इक्वेशन को two x plus three y equals to nine point three five bar. लिख दी इस इक्वेशन को एज इट इज। अब देखिए rearranging the equation, rearrange the equation. अब इक्वेशन को रीअरेंज करना मतलब अरेंज तो पहले से ही है, रीअरेंज का मतलब होता है कि हमें इस इक्वेशन को एक फॉर्मेट की अकॉर्डिंग अरेंज करना है। फॉर्मेट कौन सा, जो कि क्वेश्चन में दिया है। क्वेश्चन में क्या गिवन है देखिए, सबसे पहले एक्स वाला कोफिशिएंट रखना है, फिर वाई वाला और फिर जेड वाला। जेड वाला इट मीन्स सी वाला, जिसके साथ कोई वेरिएबल न हो, राइट। मतलब a x plus b y plus c equals to zero, मतलब इक्वल में ज़ीरो ही आना चाहिए। अगर राइट साइड कोई वैल्यू है तो सारी वैल्यूज़ को हम कहाँ ले आएंगे, लेफ्ट साइड, राइट। तो देखिए यहाँ पे टू एक्स पहले से ही है, ये थ्री वाई मैंने एज इट इज़ लिखा। देखिए प्लस का nine point three five bar है, ये लेफ़्ट साइड हम लेकर आएँगे तो काय का हो जाएगा? माइनस का। यहाँ लिखा है nine point three five bar equals to zero. Clear हो गया कि राइट में अगर कोई पूरी की पूरी वैल्यू प्लस में है तो वो लेफ़्ट साइड आएगी तो काई की हो जाएगी? माइनस की। हो गई। अब इस इक्वेशन को देखिए, the equation two x plus three y minus nine point three five bar equals to zero जो ये गिवन है कैन बी रिटन अस, मतलब इस इक्वेशन को और हम किस तरीके से लिख सकते हैं। देखिए टू एक्स मैंने एज इट इज़ लिखा सबसे पहले, ये प्लस थ्री वाई भी एज इट इज़ लिखा है। अब ये माइनस है तो मैंने माइनस को क्या करा, ब्रैकेट में लिख दिया, बाहर प्लस लिखा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देख रहे हैं आप तीनों का ही में है, प्लस में है x plus b y plus c. Clear? तो हम प्लस ही लगाएँगे और अगर माइनस में जो वैल्यू होगी उसको हमेशा हम कहीं में लिख देंगे ब्रैकेट में, राइट। अब इस हमने जो इक्वेशन बनाई उसको, इस इक्वेशन को हम किससे कंपेयर करेंगे, इससे जो क्वेश्चन में गिवन है, right. X plus b y plus c equals to zero. अब देखिए हमें क्या फाइंड करना है, ए बी सी। एक्स का जो कोफिशिएंट है वो क्या है, ए। तो यहाँ पे एक्स का कोफिशिएंट कितना है, टू, तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू। क्लियर आया? अब यहाँ पे y का कोफिशिएंट कितना है, b। यहाँ पे y का कोफिशिएंट कितना है, थ्री, राइट। तो b की वैल्यू कितनी हो गई, थ्री। क्लियर? अब c सिंगल टर्म है, इट मीन्स उसके साथ कोई वेरिएबल नहीं है, तो एज इट इज़ यहाँ पे ये जो है माइनस का nine point three five bar, इसके साथ न तो x है न तो y है, इट मीन्स ये क्या हो जाएगा आपके लिए c। तो यहाँ पे क्लियर हो गया, the value of a is two, the value of b is three and the value of c is minus nine point three five bar. A B C answer. Now the second case is x minus y by five minus ten equals to zero. अब सबसे पहले मैं ये बता देती हूँ कि ये इक्वेशन पहले से ही किसके इक्वल है, जीरो के इक्वल है। मतलब कोई भी टर्म हमें राइट साइड से इधर लानी ही नहीं है, सारी की सारी टर्म लेफ्ट साइड पहले से ही अवेलेबल है। बस अब हमें इसे क्या करना है, रीअरेंज करना है। मतलब पहले एक्स वाला, फिर सेकेंड नंबर पे वाई वाला and the last third number पे जिसके साथ एक्स और वाई नहीं हो वो वाली टर्म आएगी। पर अब हम यहाँ पर देखेंगे कि पहले नंबर पे ऑलरेडी एक्स वाली टर्म लिखी हुई है, दूसरे नंबर पे ऑलरेडी वाई वाली है और थर्ड नंबर पर जो है वो ऑलरेडी बिना एक्स और बिना वाई के, इट मीन्स इसको रीअरेंज भी नहीं करना है, प्रॉपर सही पोजीशन पे सही वेरिएबल पुटअप है। क्लियर? लेकिन यहाँ पे आप देख रहे हो माइनस साइन है, हमें इस साइन को काय में कन्वर्ट करना है, प्लस में। तो माइनस हो तो वो पूरी वैल्यू को काय में लिखते हैं हम, ब्रैकेट में। देखिए x हमारे पास जो इक्वेशन है हमने वो लिखी, the equation x minus y by five minus ten equals to zero can be written as, मतलब इस इक्वेशन को हम एक और तरीके से लिख सकते हैं। कैसे? वन इंटू एक्स, एक्स के साथ कुछ नहीं है, इट मीन्स क्या होगा, वन ही होगा, जीरो तो हो नहीं सकता क्योंकि जीरो का मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो हो जाएगा। इट मीन्स यहाँ एक्स के साथ कुछ नहीं है, वन है। हमने लगाया प्लस साइन और जो ये पूरी वैल्यू थी माइनस में, minus one by five y लिख दी। डिवाइड में फाइव है, देखिए फाइव लिखा है, वाई के साथ कुछ भी मल्टीप्लाई में नहीं है, इट मीन्स वन है, तो कितना हो गया minus one by five y. Plus as it is लिखा हमने क्योंकि जो माइनस टेन है उसको ब्रैकेट में लिख दिया। क्लियर? अब हम इसको कंपेयर करेंगे, जो हमने ये इक्वेशन बनाई है ना, इसको हम कंपेयर करेंगे किससे, a x plus b y plus c equals to zero. ये आपके क्वेश्चन में ही फॉर्मेट दिया है, हम उसी से कंपेयर करके क्या करेंगे, इसकी वैल्यू निकालेंगे। अब देखिए यहाँ पे x का कोफिशिएंट कितना है आपके पास, a, यहाँ पे x का कोफिशिएंट कितना है, वन। इट मीन्स a की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास, वन आ गई। यहाँ y का कोफिशिएंट कितना है, b, यहाँ पे y का कोफिशिएंट कितना है, minus one by five. It means यहाँ पे value of b is minus one by five लिख दिया। नाउ द लास्ट, जिसके साथ कुछ नहीं है, न तो x न तो y, तो वो क्या होगा, c। तो सेम एज इट इज एक इस, इस इक्वेशन में हम देखेंगे माइनस टेन एक ऐसा नंबर है जिसके साथ न तो x है न तो y। इट मीन्स जो माइनस टेन है वो किसकी वैल्यू हो गई, c की। तो आपके सामने स्क्रीन पर a की वैल्यू है one, the value of b is minus one by five and the last the value of c is minus ten. ये क्या हो गए हमारे answers. Now the third case, third statement आपके पास गिवन है minus two x plus three y equals to six given है। अब इस इक्वेशन में हमेशा मुझे क्या चाहिए, राइट साइड जीरो। तो राइट साइड जो भी है उन सारे नंबरों को हम कहाँ भेजेंगे, लेफ्ट साइड। तो सबसे पहले हमेशा याद रखना है सॉल्यूशन करते वक्त हमारे पास जो भी गिवन है हम एज इट इज़ लिखते हैं। तो हमने एज इट इज़ यहाँ लिख दिया minus two x plus three y equals to six लिख दिया। ये दिख रही इक्वेशन जो क्वेश्चन में गिवन है हमने वही लिख दी। Clear? Rearranging the equation we get. Rearrange मतलब इस इक्वेशन को अरेंज करना है, मतलब पहले हमेशा एक्स वाला आना चाहिए, दूसरे नंबर पे वाई वाली टर्म, एंड द लास्ट क्या आना चाहिए, नंबर। देखिए माइनस टू एक्स पहले से ही है, पहली पोजीशन ऑलरेडी गिवन है। फिर क्या गिवन है, थ्री वाई, हमने थ्री वाई लिख दिया, ठीक है। And the last plus six आपका कहाँ है, राइट साइड, हम कहाँ ले आएंगे, लेफ्ट साइड। तो प्लस सिक्स लेफ्ट साइड आया तो काय का हो गया, minus six equals to zero. Clear? मतलब हमेशा हमें याद रखना है कि इक्वेशन जीरो के इक्वल होना चाहिए और सारी वैल्यूज़ कहाँ आनी चाहिए, लेफ्ट साइड आनी चाहिए। तो हमने यहाँ लिख दिया minus two x plus three y minus six equals to zero. अब मैंने एक और चीज़ बताई थी कि अगर माइनस हो तो उस माइनस को हम काई में लिखेंगे, ब्रैकेट में, और बाहर क्या लिखेंगे, प्लस। क्यों? क्योंकि आपके पास क्वेश्चन में ये फॉर्मेट दी है, राइट। तो इस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग हम देखेंगे कि क्या होगा, राइट। तो the equation minus two x plus three y minus six, equation given है आपके पास minus two x plus three y minus six equals to zero can be written as. अब इस फॉर्मेट में मैंने पहले भी बताया था कि अगर कोई माइनस आता है तो उस माइनस को हम काई में लिखते हैं, ब्रैकेट के अंदर, और बाहर क्या लिखेंगे, प्लस। क्लियर? तो देखिए ये minus two x, minus two को हमने ब्रैकेट में लिख दिया, x as it is. Clear? अब है प्लस थ्री वाई, तो प्लस थ्री वाई को छेड़ने की ज़रूरत ही नहीं क्योंकि ऑलरेडी काई में है, प्लस में है। क्लियर? अब हमारे पास थर्ड नंबर जो है वो क्या है, माइनस सिक्स, राइट। तो माइनस सिक्स को हमने काई में लिखा, ब्रैकेट में लिखा है, और ये प्लस साइन, ठीक है। तो मतलब ये हो गई हमारी इक्वेशन कुल मिला के जो ये गिवन थी, हमने हर एक माइनस को काई में लिख दिया ब्रैकेट में, और बाहर की तरफ क्या है, प्लस। इसी इक्वेशन को कंपेयरिंग, मतलब इस इक्वेशन को हम कंपेयर करेंगे इससे जो क्वेश्चन में गिवन है, a x plus b y plus c equals to zero. इससे कंपेयर करेंगे तो देखिए कंपेयर करते वक्त आपको ये देखना है कि यहाँ जो x का कोफिशिएंट है वो आपका क्या है, a है। तो यहाँ पे x का कोफिशिएंट कितना है, minus two. It means the value of a is minus two. यहाँ y का कोफिशिएंट कितना है, b है। It means the coefficient of B is y is three, it means the value of b is कितना हो गया? थ्री। मतलब ए की वैल्यू हो गई माइनस टू, बी की वैल्यू हो गई प्लस थ्री, एंड सी जिसके साथ न तो एक्स है न तो वाई है, तो यहाँ पे क्या दिख रहा है? सी के साथ कितना है? सी की प्लेस पे कितना दिख रहा है यहाँ पे? माइनस सिक्स, मतलब इसके साथ न तो एक्स है ना वाई, इट मीन्स सी कितना हो गया यहाँ पे? सिक्स लिखा हुआ है, यहाँ पर आएगा माइनस सिक्स। करेक्ट कर लेना, एक और बार लिख देती हूँ यहाँ पे मैं प्रॉपर वे में कि सी की वैल्यू जो ये है वो रॉन्ग है, सी की वैल्यू आ जाएगी माइनस सिक्स। क्लियर? तो यहाँ पे थर्ड वाले पार्ट में हमने क्या करा, सबसे पहले इक्वेशन को ज़ीरो के इक्वल लेकर गए, मतलब जो भी वेरिएबल आपके राइट साइड है लेफ्ट साइड लाए, हर एक माइनस को ब्रैकेट में लिखा, A x plus b y plus c equals to zero से हमने कंपेयर करा तो ए मिल गया आपको minus two, b is three and the c is minus six. Clear? Now the fourth case. Fourth case आपके पास क्या गिवन है? X equals to three y given है, x equals to three y. अब इस सम को करते वक्त हमारे पास कंडीशन गिवन है, हम एज इट इज वो ही लिख देते x equals to three y. फिर हम लिखेंगे rearranging, rearrange the equation we get. क्या मिलेगा? राइट साइड हमें क्या करना है? ज़ीरो लाना है, तो plus three y left side आएगा तो काय का आ जाएगा? माइनस का, राइट, माइनस का आ जाएगा। तो ये कितना हो गया? X minus three y equals to zero. Clear? Zero आ गया। अब सेकेंड कंडीशन क्या होती है? सबसे पहले तो ज़ीरो के इक्वल ले जाओ। सेकेंड केस, अगर कोई टर्म माइनस में है तो उसको हम ब्रैकेट में लिख देते। एक्स के साथ कुछ नहीं है मतलब वन है, क्योंकि हम कंपेयर करेंगे तो एक्स के साथ कोई ना कोई नंबर चाहिए, कुछ नहीं हो मतलब वन। वाई के साथ जो नंबर है उसको हम क्या लिखेंगे? माइनस थ्री, राइट। और यहाँ पे ये लिखने की ज़रूरत ही नहीं है, ये कैंसिल कर दो, यहाँ पे ये लिखने की ज़रूरत ही नहीं, मतलब x के साथ वन लिखो plus minus three y equals to zero, right, ये लिखने की ज़रूरत नहीं है। हमने क्या करा, कंपेयरिंग द, ये जो इक्वेशन है इसको कट कर दो, कंपेयरिंग द इक्वेशन दिस, इससे क्या करेंगे हम, कंपेयर करेंगे, राइट। तो देखिए x का कोफिशिएंट है यहाँ a, यहाँ x का कोफिशिएंट कितना है one, it means the value of a is one, one मिल गई। यहाँ y का कोफिशिएंट है b, यहाँ y का कोफिशिएंट है आपके पास minus three, it means the value of b is minus three. C यहाँ पर एक ऐसा है जिसके साथ न तो x है न y। अब बताइए इस इक्वेशन में यहाँ पे कोई वैल्यू है क्या x और y के अलावा? नहीं है। इट मीन्स c की वैल्यू नहीं है, इट मीन्स कितना हो जाएगा? ज़ीरो। क्लियर हो गया? मतलब a is one, b is minus three and the c is zero. This is answer. Thank you.